जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। मैं पंडित आशीष शर्मा लेकर आया हूं गोचर से जुड़ी हुई एक जानकारी। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राहु केतु परिवर्तन के बारे में। राहु केतु जो कि एक राशि के अंदर 18 महीने का कार्यकाल रखते हैं। ये राहु केतु एक राक्षसी ग्रह हैं जिनको मृत संजीवनी विद्या के द्वारा पुनर्जीवित किया गया और शुक्राचार्य ने इसको जीवित किया और इनको सर्प के टुकड़ों से यानी सर्प के भागों से जोड़ दिया, जिसमें ऊपरी भाग राहु तो निचला भाग केतु कहलाया। जहां राहु ऊपरी हिस्सा है यानी ऊपरी हिस्से में होता है ये एरिया जहां पे आईज होती हैं ये देख सकता है, जबकि केतु निचले हिस्से में है, केतु पे आईज नहीं है, जबकि बाकी पूरा का पूरा पार्ट केतु के पास है। अब ये दो ग्रह, इनको ये तो मानना पड़ेगा कि ये स्वभाव से नेचुरल मैलेफिक हैं, असुर हैं, क्योंकि एक स्वरभानु नाम के राक्षस के दो टुकड़े हैं। इनको बीच में से अलग किया गया, इनको सर्प से जोड़ा। सर्प के अंदर होता है विष, जहर, छल, कपट, छुपकर वार करने की आदतें ऐसे प्लैनेट्स के अंदर आ ही जाती हैं। एक बात तो ये राहु केतु असुर हैं, इसका मतलब राक्षसी प्रवृत्ति या असुर की प्रवृत्ति जैसे गुण आएंगे ही आएंगे। साथ ही साथ क्योंकि इनके भीतर विष है इसलिए जहर भी इनके भीतर होगा। किसी भी ग्रह को ये समझने के लिए कि वो आखिर है क्या चीज़, उसका बेस जानना बहुत ज़रूरी है। राहु केतु राहु केतु के नाम से डराया डराया धमकाया तो बहुत ज़्यादा जाता है, पर ज़रूरी ही नहीं है कि वह प्लेनेट आपको हर बार परेशान ही करेगा। मैंने राहु के लिए एक अलग से भी वीडियो बनाया था, उसमें मैंने बताया था कि राहु अगर निम्न पोजीशंस में हो तो व्यक्ति को अपनी दशा काल के अंदर करोड़ों अरबों रुपए तक ले जा सकता है। तो इसलिए ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आखिर राहु केतु हैं क्या। अब ये छायापिंड है। छायापिंड का मतलब होता है ग्रह राहु और केतु शास्त्र के अनुसार जिस ग्रह की राशि में रहते हैं उसके अनुसार फल करते हैं। अगर राहु शनि की राशि में है तो शनि के हिसाब से उसके फल देखने जरूरी हैं, और राहु बृहस्पति की राशि में है तो बृहस्पति के अनुसार उनके फल हैं। सेम सिचुएशंस केतु है, क्योंकि राहु और केतु दोनों से एक दूसरे के 180 डिग्री के अंश पर रहते हैं। कि राहु और केतु ब्रह्मांड में हो चाहे कुंडली में हो, एक दूसरे के समसप्तक ही दिखाई देंगे। यानी राहु और केतु एक साथ दो भावों को घेर के चलने में सक्षम है।
ग्रह सबसे ज़्यादा प्रभावशाली वहाँ हो जाता है जब वह ग्रह उस राशि के अंदर बैठता है। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इसको आप एग्जाम्पल के तौर पे समझें कि आप जिस जगह बैठे हो वहाँ आप ज़्यादा प्रभावशाली हो। आप जिस जगह देख रहे हो वहाँ सिर्फ देख तो सकते हो लेकिन उतनी तेज़ी से मूवमेंट नहीं कर सकते, वहाँ तक चल के जाना पड़ेगा। तो इसलिए ग्रह जहाँ है, जिस भाव में है, उस भाव से संबंधित फल देता है। ग्रह का खुद का अपना स्वभाव, जैसे व्यक्ति का खुद का अपना स्वभाव, ऐसे ही ग्रह का अपना स्वभाव। व्यक्ति किसी के घर में जाके बैठा है तो उस घर का क्या वातावरण है, उसी प्रकार से ग्रह जिस घर में जाके बैठा है उसका क्या वातावरण है। इन चीज़ों को समझोगे तो ज्योतिष ज़्यादा आसानी से समझ में आएगा, नहीं तो सिर्फ डर जाओगे। आज मैं बात करूंगा कि 12 अप्रैल 2022 के समय पे राहु और केतु का राशि परिवर्तन होगा। जो राहु केतु अभी तक वृषभ और वृश्चिक राशि में चल रहे थे, जिनको शास्त्र के अनुसार उच्चस्थ अवस्था इनकी दी गई है। कुछ शास्त्र इसका मत मानते हैं, कुछ शास्त्र इसका मत नहीं मानते, लेकिन वृषभ और वृश्चिक में चल रहे थे। अब ये राहु केतु मेष राशि और तुला राशि में आएंगे, जहां राहु तो प्रवेश करेंगे मेष राशि में, केतु प्रवेश करेंगे तुला राशि में। और ये मेष राशि और ये तुला राशि में ये प्लेनेट लगभग 18 महीने का कार्यकाल पूर्ण करेंगे। अब इसको बहुत ज़्यादा ये समझना ज़रूरी है कि ये एक्सेस अभी तक 2-8 तक था, यानी वृषभ और वृश्चिक में था। अब ये कहाँ आ गया? मेष और तुला में। किसी भी ग्रह, उसकी दृष्टि, स्थितियां, राजयोग, धनयोग जो भी सब बनाए गए वो एक काल पुरुष की कुंडली को ध्यान में रखते हुए बनाए गए हैं। काल पुरुष की कुंडली मेष लगन की कुंडली होती है, यानी अभी तक देखें तो मेष से ये दूसरे और अष्टम में चल रहे थे, लेकिन अब ये मेष और सप्तम में आ जाएंगे। यानी अब ये पूरे 18 महीने मेष राशि को पूरी तरीके से प्रभावित करेंगे, तुला राशि को पूरी तरीके से प्रभावित करेंगे। यानी इसका ज़्यादा प्रभाव किस पे आने वाला है? मेष राशि और तुला राशि पे। खास तौर पे अगर राहु और केतु से संबंधित दशा अंतर्दशा आपको चल रही है तो ये प्लेनेट आपको ज़्यादा प्रभावशाली होगा अन्य के मुकाबले, क्योंकि आपको जिस ग्रह की महादशा अंतर्दशा चल रही होती है आपको उसका गोचर जरूर देखना चाहिए। तो ये तो थी एक ऐसी बातें जो आपको बेसिकली जानने जरूरी है। अब वीडियो को बिना छोड़े हुए अगर आप इसको स्किप स्किप करके देखेंगे, छोड़ देंगे, काट देंगे, तो ना तो आपको राहु समझ में आएगा, ना केतु समझ में आएगा, ना प्रभाव समझ में आएगा, ना स्वभाव समझ में आएगा। चलिए शुरुआत करते हैं मेष। देखिए राहु कहाँ आए हैं? मेष राशि के अंदर। इसलिए राहु अब मेष के गुणों को ग्रहण करेंगे। एक तरफ तो राहु जो स्वभाव से निर्भीक है, साहसी है, पराक्रमी है, तेज स्वभाव का है, कुछ रूढ़िवादी भी है, कोशिश यही करता है कि मैं सुनूं सबकी, करूं मन की, जो मुझे अच्छा लगेगा मैं वो करूंगा।
मुझे किसी की नहीं सुननी, ऐसा प्रभाव अगर व्यक्ति के स्वभाव में दिखाई दे तो अवश्य उसके ऊपर राहु का प्रभाव है। डरता भी नहीं है, सामना भी करता है, पाश्चात्य सभ्यता के साथ चलता है। संस्कृति और सनातन धर्म की अगर अवहेलना करना शुरू कर दे व्यक्ति तो समझ लो उसके ऊपर राहु का प्रभाव है कि भैया अब ये किसी की सुनेगा नहीं। अब तो ये ये कहेगा कि भैया जितने भी विवाह के प्रकार अशुभ कहे गए हैं कि लव मैरिज कर लो, इंटरकास्ट मैरिज कर लो, अपने से नीच जात में शादी कर लो, लड़की को लेके चले जाओ, भाग जाओ, ये सब प्रभाव वहीं से आ रहे हैं। यानी राहु जैसा जो प्लेनेट है ये एक निर्भीक प्लेनेट है, सामाजिकता से हटके चलने वाला प्लेनेट है। और राहु और केतु का सदैव काम होता है किसी भी चीज़ पे ग्रहण लगाना, क्योंकि ग्रहण जब जब लगता है, सूर्य चंद्रमा पे ग्रहण लगता है और वो लगभग अमावस्या और पूर्णमासी पे लगता है, तो उसमें राहु और केतु का मुख्य रोल होता है। अब राहु कहाँ आए हैं? मंगल की राशि में। मंगल की कौन सी राशि है? मेष राशि। मेष राशि मंगल की चर राशि और अग्नि तत्व राशि, यानी मेष राशि वाले तो एक तो चर हैं, स्वभाव में चलायमानता रहती है इनके। ये अगर किसी काम में लंबे समय तक टिक जाएं, स्थिर हो जाएं, किसी रूटीन को लंबे समय तक फॉलो कर लें तो बहुत बड़ी बात समझो। क्यों? मन में स्थिरता नहीं है, मन में चंचलता है, इधर उधर भटकते रहते हैं। मेष राशि अग्नि तत्व की राशि, यानी एग्रेशन, जोश, साहस, हिम्मत से भरपूर है मेष राशि। यानी ऐसे लोग अगर चाहें, उन्होंने अगर मन से ठान लिया कि उन्हें ये करना है तो अकेला ही पूरा खेत जोत देगा। और यदि आप ये समझो कि मैंने डरा धमका के कोई काम करा लूं तो कोई ताकत नहीं जो डरा धमका के कोई काम करा ले। मैंने ऐसी बहुत सी हॉरोस्कोप देखी जिनकी मेष राशि में राहु बैठा है, और यदि मेष लगन हो जाए और उसमें बैठ जाए तो तो भैया जो इसके मन में आएगा ये वही करेगा। तुम कितना ही समझा लो, सारे काम बड़े प्यार से कराने पड़ते हैं, नहीं तो ऐसा लगेगा कि हर बात में तो लड़ने आ जाता है, हर बात में तो लड़ना शुरू कर देता है, एकदम एग्रेसिव कि ये कर दूंगा वो कर दूंगा। तो वो सब चीज़ें कहाँ से आती हैं? मंगल से, और उसमें राहु हो तो अब आप ये समझ जाइएगा कि ये जो काल पुरुष की पहली राशि है मेष, जिसमें राहु आ रहे हैं, ये राहु मंगल की राशि में है। यानी ये नियम सभी के ऊपर लगता है कि भैया आपको आने वाले समय में अपने एग्रेशन पर कंट्रोल करना पड़ेगा, चाहे आपकी राशि कोई भी है। आपको अपने एग्रेशन पर, अपनी जल्दबाजी पर, अपने क्रोध पर, अपने निर्णयों पर संयम रखना होगा।
क्योंकि जब ये मेष राशि और मेष राशि कहलाती है हेड का पार्ट, ये जो हेड है ये मेष राशि में आता है, इसके ऊपर राहु है, क्या कर सकता है? माइग्रेन कर सकता है, सिर दर्द दे सकता है, बीपी की प्रॉब्लम दे सकता है, टेंशन, तनाव, तेज गति से क्रोध आना और अपने गुस्से और अपने एग्रेशन के कारण आप बीमार हो रहे हैं, तनाव महसूस कर रहे हैं, तो वो सब राहु की ही बदौलत होगा। क्योंकि राहु मेष राशि को 18 महीने तक प्रभाव करेंगे, इसलिए राहु के कारक मंगल की राशि में मिल चुके हैं। एक बात। दूसरा, राहु छः छः महीने तीन नक्षत्रों में रहेंगे, क्योंकि मेष राशि में तीन नक्षत्र हैं, अश्वनी, भरणी, कृतिका। पहला नक्षत्र केतु का नक्षत्र, दूसरा नक्षत्र शुक्र का नक्षत्र, तीसरा नक्षत्र सूर्य का नक्षत्र। छः छः महीने ये तीन नक्षत्रों में भी रहेंगे। पहला नक्षत्र केतु का, राहु और केतु में परम मित्रता है, इसलिए ये कॉम्बिनेशंस के हिसाब से अच्छा है, काम को कराने के हिसाब से अच्छा है, जोश, हिम्मत, साहस देने के लिए अच्छा है। केतु को मेडिसिन भी कहा जाता है, खासतौर पे अश्वनी नक्षत्र में तो ये बहुत ज़्यादा आता है, यानी ये उन लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा हो गया जो चिकित्सा से संबंधित क्षेत्रों में है। वहीं राहु रहेंगे भरणी नक्षत्र के अंदर, ये शुक्र का नक्षत्र होगा और शुक्र को फाइनेंस के लिए और भौतिक सुख सुविधाओं के लिए जाना जाता है। और आप ये समझिएगा कि शुक्राचार्य तो वही हैं जिन्होंने इन्हें मृत संजीवनी विद्या से जीवित किया, यानी इनके तो एक तरीके से वो गुरु हो गए शुक्राचार्य, तो उसमें भी जाके बहुत प्रशंसा वाली स्थिति होंगी। लेकिन अंतिम छः महीने जो सूर्य के नक्षत्र में जब ये होंगे राहुदेव, ये समय आपके लिए अच्छा नहीं होगा। ये समय आत्मिकता के लिए अच्छा नहीं है, मानसिकता के लिए अच्छा नहीं है। कहीं ना कहीं मन के अंदर बेचैनी, परेशानी, आत्मग्लानि, आत्मसम्मान में कमी, ये सब चीज़ें यहाँ से आपको ये प्लेनेट दे सकता है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी ये हो जाता है कि राहु का अगर परिवर्तन है तो यही नहीं कि राहु केतु का परिवर्तन होगा, नहीं, आप उसको समझें। ये वीडियो बनाने का जो मेरा पर्पज़ है वो ये है, चाहूँ तो मैं भी बारह राशियों पर वीडियो एक डाल सकता हूँ, लेकिन परिचय जानना बहुत ज़रूरी है कि राहु आ रहा है किसकी राशि में, मंगल की राशि में। अब राहु और मंगल दोनों मिलके काम करेंगे, ये किन नक्षत्रों में काम करेंगे, इनका बॉडी पार्ट्स क्या है, ये किस प्रकार से प्रभावित होता है। तो वो मैंने बताया कि भैया राहु और मंगल हैं तो किन किन चीज़ों का सावधानी रखें। सबसे ज़्यादा सावधानी रखनी है अपने व्यवहार पर, अपने आचार पर, गलत कृत्यों से बचना है, गलत कामों से बचना है, एग्रेशन, क्रोध, साहस, इन सबसे बचना है। अपनी एनर्जी को कहाँ किस तरीके से लगाना है वो चूज़ करना है, बिना वजह अपनी एनर्जी को नष्ट नहीं करना है। ये विशेष तौर पे आपको यहाँ ध्यान रखना होगा। अब इसी तरीके से हम जानेंगे केतु के बारे में। केतु कहाँ आ रहे हैं? तुला राशि के अंदर। तुला राशि क्या है? काल पुरुष का नेचुरल सेवंथ हाउस।
जिसके मालिक शुक्र हैं। अब तुला राशि पे केतु जैसा मैलेफिक्स आए तो सबसे पहला मोटा मोटी संबोधन क्या आता है कि भाई सेवन्थ हाउस सात नंबर की राशि वैवाहिक जीवन के लिए जानी जाती है। केतु जैसा ग्रह क्या करता है, हस्बैंड वाइफ के बीच में रिलेशंस में डिस्प्यूट डालने का प्रयास करता है। क्या करता है केतु? किसी बाहरी व्यक्ति विशेष को आपकी लाइफ के अंदर इंटरफेयर कराता है। किसी बाहरी व्यक्ति विशेष की वजह से हस्बैंड वाइफ के बीच में इंटरफेयर होते हैं, कलह उत्पन्न होते हैं। कोई छुपा हुआ व्यक्ति विशेष आपकी लाइफ में इंटरफेयर कर सकता है। इवन ऐसी स्थिति भी पैदा कर सकता है कि आपके लाइफ पार्टनर के मन में चीटिंग को भी ला सकता है, क्योंकि ये शुक्र की राशि में आ रहा है और केतु का काम सदैव चीटिंग कराने का है। राहु में ये गुण नहीं है, केतु में ये गुण आता है छल कपट धोखा और चीटिंग होना। यानी अगर आप और आपके लाइफ पार्टनर की राशि में कहीं ना कहीं सप्तम के अंदर, लगन में या सप्तम में राहु केतु का ट्रांजिट हो रहा है, तो आप ये समझिएगा कि चाहे वो लगन हो चाहे सप्तम हो, उसमें अगर केतु है तो थोड़ा ध्यान रखने की ज़रूरत है। लाइफ पार्टनर पे मैं इसमें क्या ऐसे समय में कहूँगा भैया उनका ध्यान रखो, वो भटक ना जाएं, वो गलत आदतों की तरफ ना चले जाएं। अब ये शुक्र की राशि है, शुक्र तुला राशि। अब तुला में और वृषभ में बहुत बड़ा अंतर है। वृषभ राशि स्थिर राशि है, पृथ्वी तत्व की राशि है, लेकिन तुला राशि क्या है? वायु तत्व की राशि है और चर राशि है। एक तो चर राशि स्वभाव में चंचलता देती है, तो वायु तत्व राशि स्वभाव में बहना, इच्छाओं को प्रबल करेगा ये केतु, आपकी इच्छाओं को बढ़ाएगा ये केतु। आप अपने जीवन में भौतिक सुखों के प्रति ज़्यादा आकर्षित हो जाएंगे। आपका जो दिमाग है वो भारी और सांसारिक सुख साधनों को भोगने के लिए करेगा। और जब ये तुला के अंदर हो तो फिर से इंडिकेशन आता है, अपने कैरेक्टर पे ध्यान रखना होगा आपको, चाहे आप लेडी हैं चाहे आप जेंट्स हैं। ये केतु 18 महीने में भटका सकता है, लाइफ के अंदर कुछ ऐसा पैदा कर सकता है जो नुकसान दे जाए। अब केतु और शुक्र, शुक्र कौन है? शुक्राचार्य, इन्होंने मृत संजीवनी विद्या से दिया, यानी शुक्र की राशि में केतु खराब तो नहीं है। किस लिहाज से खराब नहीं है? फाइनेंस के हिसाब से अच्छा है, पैसा देगा, लेकिन वो गंदी आदतें, वो चरित्र के प्रति उठने वाले ऑब्जेक्शंस जो होते हैं उनका ध्यान रखना होगा, क्योंकि प्लेनेट आया है फल तो अपने देगा। अब ये केतु शुक्र के साथ मिलकर काम करने में तो अच्छा है। अधिकतर ये देखा जाता है कि जो शुक्र की राशि है तुला, ये एक बैलेंसिंग राशि है, इसको एक व्यापारिक राशि भी बोला जाता है। जब केतु उसके अंदर आता है तो व्यक्ति का दिमाग तो लगता है, लेकिन दिमाग को भटकाने का भी काम इसी ही राशि से आता है, तो अपने ऊपर संयम रखना होगा क्योंकि इसके जस्ट विपरीत में राहु भी होगा। एक बात। दूसरा, ये कॉम्बिनेशंस राहु केतु जैसे मेष और सप्तम पे तुला पे आ रहा है, तो ये शादी कराने के लिए भी अच्छा माना जाता है। मैंने बहुत बार देखा है कि उन 18 महीनों में व्यक्ति विशेष की शादी हो जाती है। इसके बारे में भी शास्त्र में लिखा हुआ कि राहु केतु शादी कराने में सक्षम है। वहीं केतु मंगल, राहु और बृहस्पति के नक्षत्रों में रहेंगे, यानी चित्रा, स्वाति और विशाखा। चित्रा नक्षत्र मंगल का नक्षत्र, मंगल के नक्षत्र में केतु जैसा ग्रह ट्रांजिट करे और वो भी तुला राशि में हो, शुरुआती छः महीने अपने आप पर संयम रखने होंगे। अपने चरित्र पर संयम रखें, अपनी भावनाओं पर संयम रखें, अपने इमोशंस पर कंट्रोल रखें, भटके नहीं, नहीं तो यहाँ से भटक जाओगे तो काम से निकल जाओगे। वहीं बाद के छः महीने इसके राहु के नक्षत्र में आ जाएंगे। अब केतु भी होगा, राहु का नक्षत्र भी होगा, शुक्र की राशि होगी, तो कार्य धंधे के लिए तो बहुत बढ़िया हो जाएगा, तरक्की करेगा, क्योंकि तीनों आपस में मित्र हैं। शुक्र की राशि, केतु का ट्रांजिट और राहु का नक्षत्र, यानी शुक्र राहु केतु आपस में मिल गए। राहु केतु शुक्राचार्य को गुरु मानते हैं, यानी ये वो समय छह महीने आपकी लाइफ में बहुत बढ़िया होंगे। लेकिन बाद के जो छह महीने हैं ये बृहस्पति के नक्षत्र में है, विशाखा नक्षत्र। अब व्यक्ति क्या करेगा, मैंने गलतियां की थी शुरू पहले, अब उन गलतियों का खामियाजा मैंने भुगत लिया, अब मैं गंदे कार्यों में पड़ूंगा नहीं, अब मैं बृहस्पति के नक्षत्र में चल रहा हूं। बृहस्पति भी मोक्षकारी ग्रह, केतु मोक्षकारी ग्रह होता है, तो इन दोनों का आपस में मिलावट होकर आप अपनी इच्छाओं का दमन करेंगे, साधना की तरफ चले जाएंगे। तो यहां से आता है केतु और ये बृहस्पति का मिलन। सप्तम भाव सात नंबर की राशि, काल पुरुष के सेवंथ हाउस की राशि, जहां से हम स्पाउस देखते हैं तो वहां से हम जननांग भी देखते हैं। सीक्रेट पार्ट से होने वाली बीमारी, स्त्री या पुरुष से संबंधित जो रोग होते हैं, जो गुप्त रोग होते हैं, वो भी इसी कॉम्बिनेशन से आते हैं। या तो आपके सामने कोई ऐसा रोग निकल कर आ सकता है, या इस दौरान आपको कोई रोग स्त्री या पुरुष से संबंधित परेशान कर सकता है। तो इसकी भी जानकारी आपको रखनी चाहिए कि भैया तुला के अंदर केतु कैसा रहने वाला है, तुला के अंदर केतु किन पार्ट्स पे प्रॉब्लम देगा, किन नक्षत्रों में गुजरेगा और उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ये समझना बहुत ज़रूरी है। एक झटके में ये बता देना मेरे लिए राहु केतु का परिवर्तन कैसा रहने वाला है, ऐसे नहीं होता। भैया राहु केतु को समझो, समझो किस राशि में है और कैसा व्यवहार करेंगे, क्योंकि राहु केतु स्वतंत्र हैं, वो जिसकी राशि में जाते हैं उसके अनुसार फल देते हैं। तो मेरा इस वीडियो को बनाने का जो मोटिव है वो ये है कि मैं पहले ये आपको समझा दूं कि आखिर ये राहु केतु है क्या, इनके परिवर्तन से आपके जीवन में होने वाला क्या। इसके बारे में हम सभी बारह राशियों के लिए भी अलग-अलग वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। लेकिन इसको कहते हैं मूवी देखने गए, इंट्रोडक्शन तो देखा नहीं, शुरुआत की पंद्रह बीस मिनट की जो मूवी थी वो छुट गई, बाद में ढूंढते फिर रहे हैं कि कौन क्या है। तो इसलिए इंट्रोडक्शन देखें, ग्रह को समझें, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है जो ज्योतिष में रुचि रखते हैं, ज्योतिष के जानकार हैं और ज्योतिष शास्त्र को मानते हैं। तो ये था मेरा आज का विषय कि राहु केतु का परिवर्तन मेष और तुला में होने वाला है, ये 18 महीने कैसा प्रभाव देंगे उसके बारे में मैंने आपसे यहाँ चर्चा की है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।